ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज के टाइम पे सभी माँ बाप परेशान हैं अपने बच्चों को लेके कि भैया हमारा जो बच्चा है दिन भर फ़ोन चलाता है, पढ़ने के लिए तो बैठता ही नहीं है। तो इस उपाय को करके देखिएगा, खुद आपका बच्चा पढ़ने के लिए बैठेगा। सात बूंद बस पिला देना है, आपका बच्चे का दिमाग बहुत अच्छा होगा और वो पढ़ने के लिए खुद बैठेगा। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊँगा, लेकिन जितनी भी माँ इस वीडियो को देख रही हैं, आपको अपने बच्चे के लिए इस उपाय को ज़रूर करना होगा। कैसे करना है बताऊँगा, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और हमेशा की तरह कहूँगा जिसने अभी चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। और हाँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपका परिवार the natural planet आठ लाख का हो गया है, जिसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बिना आपके प्रेम, बिना आपके प्यार, बिना आपके विश्वास के ये संभव नहीं था। ठीक है, चलो अब हम लोग बात करते हैं अपने उपाय की। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा वट वृक्ष, है ना, बहुत बड़ा पेड़ होता है वट का, ये उसको हम लोग हिंदी में बरगद का पेड़ भी बोलते हैं। क्या करोगे, किसी भी दिन किसी भी समय चले जाना वट वृक्ष के नीचे। जितनी भी माँ हैं, जितने भी पिता हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, करिएगा वट वृक्ष के नीचे जाना और वट वृक्ष के नीचे पहुंच करके आपको इस तरीके से एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना होगा। किस चीज़ से करोगे, वहीं की मिट्टी से लेकर के बालू ले लेना थोड़ा सा और वहीं की थोड़ी सी मिट्टी ले लेना। बालू और रेत से आप क्या करोगे, एक पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करना है। कहाँ पे, वट वृक्ष के नीचे निर्माण कर लिया आपने। अब निर्माण करने के बाद जो भी आपकी श्रद्धा हो, जितने आपके सामान आपके पास आसानी से हो, दूध, दही, शक्कर, घी, है ना, जो भी आपको समर्पित करना हो, धतूरा, बेलपत्र, काली मिर्च, जो भी समर्पित करना हो, आप महादेव के पार्थिव शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना। किसका नाम लेके, वटकेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए। जो भी चीज़ समर्पित करोगे वटकेश्वर महादेव का ध्यान करना। एक चीज़ आपको और समर्पित करनी होगी, वो है आपकी सात दूर्वा। आपको सात दूर्वा गिन करके लेनी है, छोटी छोटी, और उस सात दूर्वा को भी कहाँ पे, यही पार्थिव शिवलिंग के ऊपर वटकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करना। ठीक है, एक घी का दिया लगाइएगा, गोल बत्ती का। जब तक वो दीपक जल रहा हो तब तक श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण आपको पार्थिव शिवलिंग को देखते देखते महादेव से प्रार्थना करनी है। महादेव, हमारा बच्चा बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, बहुत ज़्यादा लड़ाकू है, हमेशा पढ़ता नहीं है, हमेशा दिन भर फ़ोन चलाता है। कुछ इस तरीके से अपने मन की व्यथा महादेव से कह देना वटकेश्वर महादेव के नाम से। ठीक है, जब वह दीपक जो आपने पार्थिव शिवलिंग के पास में जलाया है वो दीपक ठंडा हो जाए, बुझ जाए, उसके बाद आप ये जो सात यहाँ पे दूर्वा को उठा लेना और उठाने के बाद बाकी जितनी भी चीज़ें होंगी उनको ले जाकर किसी नदी, तालाब, सरोवर में आप विसर्जन कर लेना, लेकिन दूर्वा को विसर्जन नहीं करना, पूरी की पूरी दूर्वा उठा लेना और उस दूर्वा को लेके आप अपने घर पे चले आना। ठीक है, घर पे ला करके इस दूर्वा को चाहो तो सुखा करके या फिर ऐसे ही किसी चीज़ में पीस लो और पीसने के बाद किसी भी चीज़ में मिला करके चाहे तो इसका रस निकाल लो या फिर इसको ऐसे ही किसी भी तरीके से ये आपके ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ, जैसे आप खिला पाओ अपने बच्चे को खिला देना। यकीन मानिए तीन से चार दिन में ही आपको फ़र्क नज़र आना शुरू हो जाएगा।
एक ही दिन में पूरा मत खिला देना, डेली डेली थोड़ा थोड़ा करके खिलाना, जिससे वो बच्चे को पता भी ना चले और उसको थोड़ा खाने में ख़राब भी ना लगे। वीडियो बड़ी ज़रूर बनी है लेकिन ये बहुत इफेक्टिव वीडियो है आपके बच्चों के लिए। आपका बच्चों का दिमाग बहुत ज़्यादा आगे ज़रूर बढ़ेगा। नाम याद रखिएगा महादेव का, वटकेश्वर महादेव के नाम से, ठीक है। कोशिश की अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आए, नीचे कॉमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।